फ्रेंड्स, सपना का फैमिली किचन में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेके आए हैं aloo ki bhujia और ये बहुत झटपट तैयार होने वाली रेसिपी है और इसमें मसाले और सामान भी बहुत कम लगता है। और मैंने पाँच बड़े आलू कट कर ली हूँ। अब मसाले के नाम में है हल्दी, जीरा, नमक और हरी मिर्च। और दो आलू मैं आपको कट करके सिखाऊँगी कि ये मैंने आलू कैसे कट करी हूँ। ये आलू मैं धीरे धीरे छील लेती हूँ। छील के चार बार ऐसे देखिए, चार पीस ऐसा कट कर ली और दो दो रख के मैं आपको कट करके दिखा, पतला पतला इसे इसे पतला पतला काट लेंगे फ्रेंच फ्राइज़ की तरह। अब ये हमारे आलू कट गए हैं। इसको अब पहले से काटे हुए आलू में डाल के अच्छे से धो देंगे। और आलू को हमेशा काट के पानी में ही डुबा के रखते हैं, नहीं तो काले पड़ जाते हैं। अब हमारा कढ़ाई गरम कर गैस पे रख के तेल डाल दी हूँ। अब हमारा कढ़ाई गरम हो गया है। अब इसमें हम जीरा डालेंगे, अपना डाल लेंगे। मिर्ची को मैंने बीच से कट करके फिर डाल रही हूँ। और अब हम अपना सारा आलू डाल लेंगे और पूरा आलू को अच्छे से चला लूँगी। अब मिक्स हमारा ऊपर नीचे सब मिक्स कर दूँगी। अब हमारा भुंजिया भुना रहा है और मिर्ची को हमेशा दोस्तों कट करके ही डालते हैं, अक्खा नहीं डालते, नहीं तो वो तेल में से उड़ के अपने अंग पे उड़ चटका लगने का डर रहता है। इसीलिए हमेशा अब इसमें हम अपना मसाले मिला लेंगे। अब इसमें हम अपना थोड़ा सा हल्दी और नमक डाल लेंगे। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालिएगा और इसको अच्छे से मिला लेंगे हल्दी और नमक अपना। अब हम अच्छे से मीडियम फ्लेम पे रख के अपना भुजिया को अच्छे से चला लेंगे और हम अब अपना धीरे धीरे लगभग इसे हम पाँच मिनट तक भुनेंगे। पाँच से छः मिनट में ये हमारा भुजिया मसाला डालने के बाद तैयार हो जाता है और हमारा ये अब भुजिया तैयार है। आलू के भुजिया को ज़रूर बनाइए और ट्राई कीजिए। मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों और अपने फैमिली में शेयर कीजिए और ये रेसिपी कैसा है इसको ज़रूर बताइएगा। बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि मेरी aloo ki bhujia की रेसिपी कैसी लगी।